जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं हूं अभय और आप सभी के लिए लेकर आ गया हूं मैं ट्रिपल सी का युद्ध अभ्यास। जी हां दोस्तों, जैसे कोई भी योद्धा युद्ध लड़ने से पहले युद्ध अभ्यास करता है, वैसे ही मैं लेकर आया हूं ट्रिपल सी की नई सीरीज ट्रिपल सी युद्ध अभ्यास, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम देने से पहले मैं कराऊंगा ट्रिपल सी के पेपरों का अभ्यास। तो हर शाम आठ बजे आप सभी लोग abhay excel computer पर ट्रिपल सी की क्लासेस अटेंड करते रहिए। दोस्तों, ट्रिपल सी एग्जाम देने से पहले आप सभी लोग abhay excel computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वह एक क्लास है जिसमें मैंने टोटल 1100 प्लस क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए हैं और वर्तमान समय में भी ट्रिपल सी एग्जाम में इससे काफ़ी क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, क्योंकि ट्रिपल सी का पूरा निचोड़ एक वीडियो में मैंने दे रखा है। तो इस वीडियो को भी आप एग्जाम से पहले जरूर देखिएगा। ट्रिपल सी की बेहतर तैयारी के लिए यहाँ पर मॉक टेस्ट का भी सेक्शन दिया गया है, जहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं। वहाँ से आप मॉक टेस्ट देकर अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हो। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट्स ट्रिपल सी के क्रैश कोर्स में खुद को एनरोल करना चाहते हैं, यहाँ से कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट पर क्लिक करके क्रैश कोर्स में खुद को एनरोल कर सकते हैं। और जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी ट्रिपल सी की सबसे बेस्ट ईबुक 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिंक दी गई है। क्लिक करके डाउनलोड करिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम में टॉप करिए। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की एक क्लास। आज का पहला प्रश्न है, I P V six header में traffic class field I P V four header में किस फील्ड के समान है? In the I P V six header the traffic class field is similar to which field in the I P V four header? Fragmentation field, fast switching, T O S field या ऑप्शन फील्ड। इन सभी प्रश्नों को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। I P V six और I P V four ये हैं क्या? तो ये दोनों आपके इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन हैं, है ना। I P का मतलब ही क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल, और ये दोनों अलग-अलग वर्जन हैं, I P V four और I P V six. तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, T O S field. याद रखिएगा ऑप्शन सी इज राइट। अब नेक्स्ट, गूगल का किफायती वीआर समाधान क्या है? बताइए। गूगल का किफायती वीआर सॉल्यूशन। अब दोस्तों ट्रिपल सी एग्जाम में वीआर का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। तो वीआर का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल रियलिटी। क्या होता है? Virtual reality. और यहां पर आपके ऑप्शन हैं Google plastic, Google cardboard, Google box या गूगल वीवर।
तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गूगल कार्डबोर्ड। ये क्या है? गूगल का किफ़ायती वर्चुअल रियलिटी सॉल्यूशन है। अब इससे संबंधित भी चीज़ें आप याद रखिए, या किसके द्वारा डेवलप किया गया, तो जाहिर सी बात है नाम में लिखा है गूगल कार्डबोर्ड, मीन्स यह किसके द्वारा डेवलप किया गया था? गूगल के द्वारा ही डेवलप किया गया था। कब डेवलप किया गया था यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। तो जून 25 है ना, मतलब 25 जून 2014 को इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, अब नेक्स्ट यहां पर देखिए, आप देख सकते हैं गूगल कार्डबोर्ड की इमेज आपके सामने है। ऐसा होता है आपका गूगल कार्डबोर्ड। अब नेक्स्ट, जब कोई छवि चुनी जाती है तो क्या प्रदर्शित होता है? मीन्स जब आप कोई इमेज सेलेक्ट करते हो तो वहां पर आपको क्या प्रदर्शित होता है, क्या आपके सामने डिस्प्ले होता है? 8 साइजिंग हैंडल्स, बॉडी, 6 मिडिल हैंडल्स या 6 बॉक्सेस। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए आपके सामने यहाँ पर मेरी फोटो है। यहाँ पर जब हम इस फोटो को सेलेक्ट करते हैं तो फोटो को सेलेक्ट करने पर देखिए क्या दिखाई देता है आपको। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 8 साइजिंग हैंडल्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। और यहाँ पर देखिए जो सिंबल जैसे ही जाता है कर्सर यहाँ पर एरो के रूप में हो जाता है, जहां से आप क्या कर सकते हैं, साइज को हैंडल कर सकते हो, है ना। 8 साइजिंग हैंडल्स यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल हैं। ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 8 sizing handle, option first is right. अब नेक्स्ट, एक सिस्टम में बहुत सारा माउस कनेक्ट किया जा सकता है। बताइए, क्या आप एक सिस्टम में एक से अधिक माउस कनेक्ट कर सकते हो, ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल सही बात है, आप एक सिस्टम में एक से अधिक माउस को कनेक्ट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम उसमें नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट, बिल्कुल ट्रू है। अब माउस कैसा डिवाइस है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में पूछता है कि माउस कैसा डिवाइस है। तो माउस एक इनपुट डिवाइस है। कैसा डिवाइस है? इनपुट डिवाइस है जो पॉइंट करने का काम करता है, इसीलिए इसको पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? पॉइंटिंग डिवाइस भी बोलते हैं। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो जीयूआई इंटरफेस होता है उसको स्मूथली कंट्रोल करने के लिए उपयोग किया जाता है। जीयूआई का मतलब जानते हैं ना, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है जीयूआई का फुल फॉर्म। माउस का आविष्कार कब हुआ, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, है ना, कि भाई माउस को कब डेवलप किया गया। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि माउस कब डेवलप किया गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
डायनेमिक वेब पेज बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग नहीं किया जाता है? PHP, ASP.NET, JSP या CSS? PHP, ASP.NET, JSP, CSS ये हैं क्या? तो ये आपकी वेब लैंग्वेजेस हैं, है ना। अब एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि भाई CSS का फुल फॉर्म बताइए, है ना। What is the full form of CSS? तो बताइए CSS का फुल फॉर्म क्या होता है। आपको कंफ्यूज कर देता है दो वर्ड में, है ना, क्योंकि यहां पर देखिए दो बार S है तो दोनों में से थोड़ा सा कंफ्यूज करता है। तो यहां पर डायनेमिक वेब पेज की बात की गई है, मीन्स जो गतिशील वेब पेज है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा CSS, option D is right. और CSS का फुल फॉर्म है कैस्केडिंग स्टाइल सीट्स, है ना। कभी-कभी ऑप्शन में दे देगा कैस्केडिंग सीट्स स्टाइल, है ना, तो ऐसे आपको कंफ्यूज करने का काम भी करता है। अब नेक्स्ट, 200 रुपए की नोट का कलर स्टोन ग्रे होता है। बताइए क्या 200 रुपए की नोट है उसका कलर स्टोन ग्रे होता है? ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल गलत है। 200 रुपए की जो नोट है उसका कलर स्टोन ग्रे नहीं होता है। यहां पर देखिए 200 रुपए की आपको नोट दिख रही है, क्या कहीं से भी स्टोन ग्रे लग रहा है? नहीं लग रहा है ना बिल्कुल भी। तो इसका राइट आंसर फॉल्स हो जाएगा। स्टोन ग्रे किसका होता है? 500 रुपी की जो नोट होती है उसका कलर होता है आपका स्टोन ग्रे। ठीक, बैक साइड में क्या है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है ना कि भाई जो 200 रुपए की नोट है उसके बैक साइड में क्या है। तो यहां पर देखिए सांची का स्तूप बना है ना, सांची स्तूप बना हुआ है बैक साइड में। अब next, ATM stand for, ATM का फुल फॉर्म क्या है? सिंपल से क्वेश्चन लेकिन बहुत बार रिपीट हुआ है। Automatic teller machine, automated teller machine, automated transfer machine या फिर नोटा। तो एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? Automated teller machine, option B is right. ठीक है, याद रखिएगा यही आपका एटीएम का फुल फॉर्म है। अब एटीएम का उपयोग क्या है? आप वहां पर अपना डेबिट कार्ड वगैरह यूज कर सकते हैं, मनी निकाल सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, है ना। ओटीपी आपको अपना पिन जनरेट करना है कर सकते हो, आपको पिन चेंज करना है चेंज कर सकते हो। ये सारी डिटेल्स वहां पर आपको एटीएम के द्वारा मिल जाती हैं। ऐसी होती है आपकी एटीएम मशीन। यहाँ से आप अपने कार्ड को स्वाइप करते हो, यहाँ से आप अपना पासवर्ड वगैरह डालते हो जो आपने पिन बनाया है, और यहीं से फिर आप ट्रांजेक्शन्स भी कर लेते हो। और यहाँ से जो आपको दिख रही है यहाँ से क्या निकलती है, रिसिप्ट आपकी निकलती है। अब नेक्स्ट, विंडोज 10 में विंडोज सेटिंग के किस विकल्प का उपयोग कंप्यूटर के टाइप फॉर्मेट को बदलने के लिए किया जाता है, है ना? मतलब टाइम फॉर्मेट चेंज करना है तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे? Which option of the Windows setting in Windows 10 is use to change time format of the computer? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टाइम। ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, प्रिंट प्रीव्यू के दौरान क्या हम एडिट और मार्जिन सेट कर सकते हैं? Can we edit and set margin during print preview? True या फॉल्स? तो किसी भी डॉक्यूमेंट्स का, किसी भी सीट का या किसी भी प्रेजेंटेशन का प्रिंट प्रीव्यू हम ले रहे हैं तो प्रिंट प्रीव्यू के दौरान हम कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते हैं, है ना। मतलब प्रिंट प्रीव्यू जब होगा तब उस समय एडिटिंग आपकी नहीं होगी, इस बात को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। अब नेक्स्ट, बुलियन डेटा सेल में किस प्रकार के वैल्यूज की अनुमति नहीं होती है? रेफरेंस ऑफ सेल, ट्रू और फॉल्स, स्ट्रिंग या फिर लॉग डाटा। तो बुलियन डेटा सेल में आपके ट्रू और फॉल्स, है ना, इस प्रकार के वैल्यूज की कोई अनुमति नहीं होती है। इसके अलावा यस और नो, इसकी भी कोई अनुमति नहीं होती है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, एक वेब कुकी डेटा का एक छोटा सा टुकड़ा है जो डॉट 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 है। A web cookie is a small pieces of data that is. पहला ऑप्शन है एक वेबसाइट से भेजा गया और उपयोगकर्ता के वेब ब्राउजर में संग्रहित किया गया जब कोई उपयोगकर्ता किसी वेबसाइट को ब्राउज कर रहा हो, है ना। मतलब कि किसी भी वेबसाइट को जब हम ब्राउज कर रहे हों तो वेबसाइट से भेजा गया और उपयोगकर्ता के वेब ब्राउजर में जो स्टोर हो जाता है वो है, या उपयोगकर्ता द्वारा भेजा गया और सर्वर में संग्रहित किया गया जब कोई उपयोगकर्ता किसी वेबसाइट को ब्राउज कर रहा हो, रूट सर्वर से सभी सर्वरों पर भेजा जाता है या रूट सर्वर से अन्य रूट सर्वर पर भेजा जाता है। तो वेब कुकी क्या होता है ये आपको बताना है। तो वेब कुकी जो है वो क्या है, sent from a website and stored in users web browser while user is browsing a website. Option first is right. ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट एंड यूनिक क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट, आईपी डेटाग्राम की कुल लंबाई 65,535 बाइट होती है, ट्रू या false? The total length of an IP datagram is 65535, true और फॉल्स?
तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। ठीक है, अब नेक्स्ट, उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ? When was the Umang app launch? 23 नवंबर 2017, 25 नवंबर 2019, 30 दिसंबर 2016 या इनमें से कोई नहीं। तो उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ? उमंग है क्या, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उमंग का फुल फॉर्म क्या है, यह भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो उमंग का फुल फॉर्म होता है the unified mobile application for new age governance. क्या होता है? The unified mobile application for new age governance है उमंग का फुल फॉर्म। उमंग कितनी लैंग्वेज में उपलब्ध है, उमंग में क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, कौन-कौन सी योजनाएँ मिलती हैं, यह सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर पहले राइट आंसर हम डिस्कस कर लेते हैं। उमंग ऐप लॉन्च हुआ था 23 नवंबर 2017 को। ठीक है, फुल फॉर्म क्या है नोट डाउन कर देते हैं, unified mobile application for new age governance. ठीक है, ये यूपीआई का, सॉरी उमंग का फुल फॉर्म है the unified mobile application for new age governance. Umang किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया, यह प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो उमंग ऐप आपका लॉन्च किया गया था, यहां पर देखिए नोट डाउन करते हैं, M E I T Y. ठीक है, याद रखिएगा। अब यहां पर ये कौन सा विभाग है यह भी आपको जानना पड़ेगा। एग्जाम में पूछता है कि भाई इसका फुल फॉर्म क्या है, या फिर अगर आपको ये दे देगा तो आप पहचान नहीं पाओगे ना। बहुत सारे लोग को पता है कि ministry of electronics and information technology द्वारा किया गया, लेकिन शॉर्टकट में ऐसे लिखते हैं, ये लोगों को बहुत कम पता है। तो इसका फुल फॉर्म आप नोट कर सकते हैं, ministry of electronics and information technology. Umang आप कितनी भाषाओं को सपोर्ट करता है? तो उमंग ऐप आपका 13 भाषाओं को सपोर्ट करता है। ठीक है, याद रखिएगा 13 लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। अब नेक्स्ट, डिजी लॉकर में कितने एमबी तक की फाइल स्टोर कर सकते हैं, बताइए। डिजी लॉकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि भाई डिजी लॉकर क्या है, डिजी लॉकर कब लॉन्च किया गया है ना, डिजी लॉकर का काम क्या है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है। तो डिजी लॉकर क्या है, एक डिजिटल सर्विस प्रोवाइडेड है जो आपको Indian ministry of electronics and information technology means यह भी आपकी एम ई आई टी वाई मंत्रालय द्वारा ही लॉन्च की गई है। ठीक है, यहाँ पर आपको एक जीबी तक का स्टोरेज मिलता है, है ना। यहाँ पर जो स्टोरेज है वो टोटल एक जीबी तक का मिलता है।
अब कब रिलीज किया गया आपका डिजी लॉकर, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो डिजी लॉकर आपका जो है वो लॉन्च किया गया था दिसंबर 2015 में। कब किया गया? दिसंबर 2015 में उसको लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है, दिसंबर 2015। अब उसके बाद बात आती है यहाँ पर कि, अ, आईओएस में कब आया, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एंड्रॉयड में जो नया वर्जन है वो कब आया। उसके लिए यहाँ बात कर लेते हैं कि जो एक फाइल होगी वो मैक्सिमम कितने एमबी की होगी। तो मैक्सिमम 14 एमबी की एक फाइल आप अपलोड कर सकते हो। बाकी टोटल स्टोरेज कितना है, 1 जीबी का स्टोरेज वहाँ पर मिलता है। अब नेक्स्ट, किसी नेटवर्क की भौतिक व्यवस्था को क्या कहते हैं, बताइए। किसी नेटवर्क की जो भौतिक है, फिजिकल अरेंजमेंट है, उसे क्या कहेंगे? कॉन्फ़िगरेशन, टोपोलॉजी, राउटिंग या नेटवर्किंग। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी टोपोलॉजी। नेटवर्क की जो भौतिक व्यवस्था है उसको टोपोलॉजी के नाम से जानते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, नेटवर्क की भौतिक संरचना टोपोलॉजी कहलाती है। अब नेक्स्ट, स्वच्छ भारत मिशन किस निगम से संबंधित है, बताइए। स्वच्छ भारत मिशन किस निगम से संबंधित है? म्युनिसिपल, ट्रांसपोर्ट, गवर्नेंस या फिर नोटा। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? Municipal. Swachh Bharat mission municipal निगम से संबंधित है। अब नेक्स्ट, व्हाट्सएप पर आप एक बार में कितनी फोटो या वीडियो पोस्ट कर सकते हो, बताइए। व्हाट्सएप में, आ, एक बार में आप कितनी फोटोज़ या कितनी वीडियो पोस्ट कर पाओगे? 30, 80, 50 या फिर 40, बताइए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। व्हाट्सएप है क्या? एक सोशल नेटवर्किंग साइट्स है, है ना, जो इंस्टेंट मैसेजिंग के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत? इंस्टेंट मैसेजिंग के अंतर्गत आती है। इंस्टेंट मैसेजिंग क्या होता है? शॉर्टकट में बोलते हैं हम उसे आईएम, है ना, जिसके द्वारा आप क्या कर सकते हो, जैसे जो चैट करने वाली जितनी भी साइट्स हैं जिनके माध्यम से आप चैट कर सकते हो, वो सारे किसके अंदर में आते हैं? आईएम, इंस्टेंट मैसेजिंग के अंतर्गत आते हैं, ये आप याद रखिएगा, ठीक है।
अब उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि आप एक बार में कितनी फ़ोटो या वीडियो अपलोड कर सकते हो। तो प्रेजेंट टाइम पर यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया गया है 30, 80, 50 और 40। तो यहाँ पर राइट आंसर आप 80 टिक करेंगे। लेकिन याद रखिए कि वर्तमान समय में जो नया अपडेट है उसके माध्यम से आप 100 फोटो एक बार में किसी को भी सेंड कर सकते हो। मीन्स व्हाट्सएप पर फोटो या वीडियो पोस्ट करना है तो एक बार में मैक्सिमम 100 फोटोज़ या वीडियोज़ आप पोस्ट कर सकते हो। 100 से ज़्यादा 101 फ़ोटो भी नहीं जाएगी, इससे ज़्यादा आप कोई भी मीडिया आइटम नहीं सेंड कर सकते हो। या आप याद रखिएगा 100 फोटोज़ का है, पहले 80 था, उसके पहले 30 था, तो ऐसे यहाँ पर अपडेट्स भी हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए हमारा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट है, आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमसे व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन सा स्कूल या फिर कहें कौन सी यूनिवर्सिटी एआई रिसर्च के शुरुआती लीडर्स में नहीं थी? एआई का मतलब जानते हैं ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मतलब उसका जो स्टार्टिंग था जहां से एआई को खोजा गया, निम्नलिखित में से कौन सी यूनिवर्सिटी उसमें लीडर के रूप में नहीं थी? तो यहाँ पर ऑप्शन है हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड, डार्टमाउथ यूनिवर्सिटी, है ना, या फिर अदर। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? कई बार रिपीट हुआ है triple c exam में, हर बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन, तो फटाफट बताइए। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आविष्कार किसने किया, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। कब हुआ, यह भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर राइट आंसर हार्वर्ड है। 1956 में एआई को डेवलप किया गया था जॉन मैकार्थी के द्वारा। अब next, GIGO stand for, GIGO का फुल फॉर्म क्या है? Garbage in, garbage out, grey in, grey out, gradient in, gradient out, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो GIGO का फुल फॉर्म है garbage in garbage out, means जैसा आप इनपुट देंगे वैसा ही आउटपुट भी आपको मिलेगा। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क में चार्ट सम्मिलित करने के लिए चार्ट विजार्ड में कितने स्टेप हैं? How many steps are there in chart wizard to insert chart in LibreOffice Calc? 1, 2, 3 या फिर 4।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर देखिए हम कैल्क ओपन कर लेते हैं और कैल्क ओपन करके आपको बताते हैं कि कैसे आप चार्ट इंसर्ट कर सकते हो, चार्ट को इंसर्ट करने के कितने स्टेप हैं, क्या-क्या फीचर्स वहाँ पर मिलते हैं और ट्रिपल सी में क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर इंसर्ट में आप जाएंगे तो आपको चार्ट का सेक्शन मिलेगा। तो पूछा जाता है कि चार्ट इंसर्ट करने के लिए किस मेनू का उपयोग करते हैं, तो इंसर्ट मेनू का उपयोग करते हैं। अब यहाँ पर देखिए जूम करके आपको दिखाते हैं। चार्ट पर क्लिक करने पर ओपन हो गया चार्ट विजार्ड, जहां पर देखिए स्टेप में लिखा है चार step, chart type, data range, data series और चार्ट एलिमेंट। मीन्स चार्ट को इंसर्ट करने के कितने स्टेप हैं, चार स्टेप हैं। चार्ट कितने प्रकार के हैं, यह प्रश्न भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए column, bar, pie, area, line, X Y scatter, bubble, net, stock, column and line. ये टोटल चार्ट हैं कितने प्रकार के, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। अब यहाँ पर देखिए ये इसके टाइप्स हैं, नॉर्मल्स हैं, स्टैक्ड है, है ना, परसेंटेज है। अब एक प्रश्न यहाँ से यह पूछा जाता है कि क्या चार्ट को थ्री डी लुक दे सकते हैं, तो हाँ बिल्कुल दे सकते हैं। कॉलम चार्ट को भी थ्री डी लुक दे सकते हैं, बार चार्ट को भी दे सकते हैं, पाई चार्ट को भी दे सकते हैं। मतलब यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, थ्री डी लुक दे सकते हो अपने चार्टों को। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार्ट इंसर्ट करने के लिए चार्ट विजार्ड में कितने स्टेप हैं, तो चार स्टेप हैं। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी क्लाउड कंप्यूटिंग सेवा का एक प्रकार है? Service as a software, software and a server, software as a service, software as a server. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। क्लाउड कंप्यूटिंग सेवा का एक प्रकार निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, जिसे शॉर्टकट में बोलते हैं एस ए ए एस। अब नेक्स्ट, सी ए आर डी का फुल फॉर्म क्या है बताइए। सी ए आर डी ध्यान से पढ़ लीजिए, यहाँ पर जो ऑप्शंस लिखे हैं काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। Centre for agriculture and rural development, communicate action for rural development या फिर computer aided research and development.
अब देखिए, इसका अलग-अलग सेक्टर में अगर आप देखें तो अलग-अलग यूज़ है, अलग-अलग फुल फॉर्म्स आपको मिलेंगे कार्ड के, है ना। बैंकिंग के सेक्टर में देखोगे तो अलग मिलेगा, यहाँ पर आपको अलग मिलेगा। तो बताइए सी आर डी का फुल फॉर्म क्या है? एक तो फुल फॉर्म होता है credit card accountability responsibility and disclosure. तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो है आपका computer aided research and development, option third is right. अब नेक्स्ट, आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या है? Indian financial system code, international financial system code, Indian financial system code या नोटा। तो आईएफएससी का फुल फॉर्म होता है Indian financial system code, option C is right. जो आईएफएससी कोड है वो अल्फा न्यूमेरिक होता है, मीन्स उसमें अल्फाबेट्स भी होते हैं और नंबर्स भी होते हैं। अब नेक्स्ट, भीम ऐप से एक दिन में कितना पैसा भेज सकते हैं? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। भीम ऐप से आप एक दिन में कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हो? पचास हजार, चालीस हजार, बीस हजार या इनमें से कोई नहीं। भीम का फुल फॉर्म क्या है? तो भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है भीम का फुल फॉर्म। ये क्या है आपका? एक इंडियन मोबाइल पेमेंट ऐप है। कब डेवलप हुआ? तो 2016 में इसको डेवलप किया गया था। कब? यहाँ पर डेट भी डाल देते हैं, 30 सितंबर, है ना, 30 सितंबर 2016 को भीम ऐप को लॉन्च किया गया था। याद रखिएगा कितनी लैंग्वेज में अवेलेबल है, तो वर्तमान समय में यह 20 लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। और यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 40,000। अब नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए भीम का सिंबल है ना। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस कुंजी का संयोजन स्क्रीन पर खुले सभी प्रोग्राम की विंडो को छोटा करने के लिए किया जाता है? Window key plus D, control plus D, F five या shift plus alt plus delete. तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option first, window key plus D का उपयोग करते हैं। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर आपको यह क्लास पसंद आई हो तो आप क्लास को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए क्लास कैसी लगी, और चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।